नवरात्रि से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल Shraddha MH one को सब्सक्राइब करें। जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के, और मैं हूं मौलिका शर्मा। या देवी सर्वभूतेषु मां शक्ति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नवरात्र पर्व के हमारे तमाम दर्शकों को हार्दिक शुभकामनाएं। ये नवरात्र आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लेकर आए। इन्हीं मनोकामनाओं के साथ आज फिर से शुभारंभ करते हैं अपने इस विशेष कार्यक्रम का। घट स्थापना कहाँ करें, कैसे करें, विधि विधान क्या है, माँ शैलपुत्री को किस प्रकार प्रसन्न कर सकते हैं, भोग क्या लगाया जाए, इससे जुड़े तमाम प्रश्न आपके भी जहन में होंगे। उन्हीं तमाम प्रश्नों के उत्तर आज हम जानेंगे हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी। तो चलिए आज फिर से शुभारंभ करते हैं अपने इस विशेष कार्यक्रम का, आशीर्वाद लेते हैं गुरुदेव का। गुरुदेव बहुत बहुत स्वागत है आपका, जय माता दी और आपको नवरात्र पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं।
जय माता जय। आप सभी को और सभी दर्शकों को नवरात्रि शुभ में हो।
जी गुरु महाराज, जैसा कि कहा जाता है कि माँ सवारी पर आती हैं, तो पहला प्रश्न मेरा यही है कि माँ किस सवारी पर आएंगी और किस सवारी पर जाएंगी, ये आप हमें विस्तार पूर्वक बताएं।
देखिए, शास्त्रों के अनुसार कहा गया है कि जब माँ शनिवार को आती है तो घोड़े पर अश्व पे सवार होकर जाती है, और रविवार को जब जाएंगी तो समझ लीजिए हाथी पर बैठ कर जाएंगी। हमारे लिए बहुत बड़ा संकेत है कि माँ जब आ रही हैं अश्व पर आ रही हैं, यानी कि बहुत तेज़ी से माँ हमारे पास आएंगी और हमें जो है, जो कारोबार है, जो हमारी संकट है, उस कारोबार में दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करने वाली हैं, संकट बाधाओं से हमें करने वाली हैं मुक्त। और अश्व का मतलब हुआ कि यहाँ पर हमारा मान सम्मान बढ़ा के जाएंगे। जो महामाई के दिनों में उनकी आराधना करेंगे, उपासना करेंगे, पूर्ण श्रद्धा भक्ति से, मन से, वचन से और कर्म से उनके साथ जुड़ेंगे, उनकी अवश्य इस नवरात्रों में इच्छाओं की पूर्ति करेगी महामाई। जब जाएगी तो हाथी पर सवार होके जाएगी, तो यानी कि आपको कहीं ना कहीं एक स्टेबल करके जाएगी, एक आपको पूर्णतः जीवन में जो संघर्ष था उसको समाप्त कर जाएगी, आपके कष्ट समाप्त कर जाएगी, आपकी जो बाधाएं हैं उनसे आपको मुक्त करा कर जाएगी, अगर आप सच्चे मन से आराधना करते हैं तो।
जी गुरुजी, मुहूर्त के विषय में भी आप ज़रूर बताएं, क्योंकि कोई काफ़ी सारे लोग कलश स्थापना करते हैं तो उसका उचित मुहूर्त क्या है आप हमें बताएं, और दिशा के विषय में भी विस्तार पूर्वक बताएं।
देखिए, सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि मुहूर्त का समय क्या है, क्योंकि पाँच तारीख से दोपहर तक करीब मानिए दो बजे के बाद तक की जो प्रथमा है वो है।
तो सूर्य की उगती तिथि से आप इसको नवरात्र को मानें। छः बज के अलग अलग प्रांतों में छः बज के करीब करीब यहाँ हम बता देते हैं आपको दिल्ली एनसीआर के आसपास छः बज के नौ मिनट से लेकर दस बज के करीब करीब उन्नीस मिनट तक का समय दिल्ली एनसीआर के, इसके आगे पीछे का आप दस पंद्रह मिनट का समय हमारे पूरे भारत में होता रहेगा। वो अलग अलग आप सूर्य के उदय के हिसाब से, सूर्य अस्त के हिसाब से समय एक एक दो दो मिनट आगे घटता बढ़ता पूरे भारतवर्ष में रहेगा। कुल मिलाकर देखें तो साढ़े छः बजे से लेकर आप साढ़े दस बजे तक का आपके पास पूरा समय है, ऐसा मानकर आप चलें, क्योंकि ये दिन आपके पास बहुत अच्छा है। शनिवार का दिन है, अश्पर माँ आ रही हैं और इसके लिए आपने ये समय की तैयारी से पहले से ही जो समय है घट स्थापना का, इससे पूर्ण सारा सामान जुटा लेना है। अपने घर का जो प्रमुख स्थान होता है महामाई की उपासना करने के लिए, किसी भी देव उपासना करने के लिए घर के अंदर ईशान स्थान को पवित्रता स्थान माना गया है। उस स्थान को हम उत्तर और पूरब के मध्य का स्थान मानते हैं। अपने घर के अंदर अगर आप कलश स्थापना करना चाहते हैं, ज्योत प्रचंड करना चाहते हैं, अखंड ज्योत प्रचंड करना चाहते हैं, नौ दिन महामाई की उपासना करना चाहते हैं, कोई अनुष्ठान करना चाहते हैं, देवी का आह्वान करना चाहते हैं, यज्ञ करना चाहते हैं, छोटा हवन करना चाहते हैं, अग्यारी करना चाहते हैं, तमाम आप धर्म से संबंधित जो भी काम करना चाहते हैं पूजा का, वो आप अपने घर के ईशान में माँ का मंडप सजाएं। लाल रंग का मंडप सजाएं, माँ को अति उत्तम है। माँ की मूर्त लगाएं, माँ के लिए कलश स्थापना करें। जो खेतरी बीजना चाहते हैं, कुछ लोग खेतरी भी बीजते हैं इस मौसम में, तो वो भी बेच सकते हैं। ये समय बहुत उपयुक्त होता है क्योंकि गर्मियों से सर्दियाँ और सर्दियों से गर्मियाँ जो माँ के दोनों नवरात्रे होते हैं, यूँ तो नवरात्रे चार कहे गए हैं, दो गुप्त होते हैं और दो नवरात्रे एक चैत्र मास के और एक आश्विन मास के होते हैं। ये नवरात्रे वर्ष का प्रारंभ भी करते हैं। इस नवरात्रों की विशेष बात होती है, वर्ष का हिंदू कैलेंडर का यहाँ पर चैत्र मास की शुक्ल पक्ष से वर्ष का प्रारंभ भी होता है। अब हमारे पास इस स्थान पर महामाई की हम ज्योत प्रचंड करेंगे, कलश स्थापना करेंगे। कलश स्थापना में आपको आपको बता दें, कलश आप ले लीजिए, कोई भी आप पे जो घर में सरलता से कलश मिलता है उस कलश को लीजिए, पान के आम के पत्ते लगाइए, उस पर आम के पत्ते लगाइए, नारियल लीजिए, नारियल पे चुन्नी लपेटिए और चुन्नी लपेट के उसके ऊपर मौली लपेटिए। यहाँ पर एक और चीज़ कही गई है, जब आप नारियल रखते हैं तो नारियल का मुख जो होता है वो आपकी तरफ होना चाहिए, ये विशेष रूप से बता दें।
हम्म।
आकाश में और पाताल की तरफ नारियल का मुंह ना रखें, ये बहुत बड़ी बात बता दी आपको क्योंकि ये आप ध्यान रखें, क्योंकि माँ का जो दृष्टि है वो आप पर होनी चाहिए और आपकी दृष्टि माँ पर होनी चाहिए, तभी आपकी मनोकामना सिद्ध होती है।
जी।
क्योंकि आप यहाँ माही माई के नवरात्रे हैं, ये ये नवरात्रि कही गई है, इसमें दिन नहीं कहा गया है, क्योंकि इसकी आपको रात को भी पूजा करनी है।
हम्म, नौ रातें जी।
रात को हम चलते प्रोग्रामों में आपको बता देंगे कि कौन-कौन सी देवियों की रात को पूजा करी जाती है, जबकि काल रात्रि की भी रात को पूजा करी जाती है। अब बात कर रहे हैं हम घट स्थापना की, तो आपने कलश लेना है। कलश में जो आप डाल सकते हैं, चांदी का सिक्का डाल सकते हैं, पंचरत्नी डाल सकते हैं, यहाँ पर आप लौंग भी डाल सकते हैं, इसमें आप तुलसी दल ये सब डाल सकते हैं जितना आपके पास यथासंभव हो, जो आपके पास हो उसके पास आप रख सकते हैं। तुलसी किसी पात्र में भर के रख सकते हैं। इस स्थान पे आप कोई माला पुष्पों से सजा सकते हैं, तुलसी की माला मिल जाए, रुद्राक्ष की माला मिल जाए, कमल गट्टे की माला मिल जाए तो अति उत्तम। घुनी वाली माला ना हो, उसको आप कलश के चारों तरफ लपेट दीजिए। आजकल बहुत सारे रंग बिरंगे पुष्पों की माला है, वो आप माँ को कलश के ऊपर समर्पित कर सकते हैं। जब आप उत्तर पूरब की तरफ मुख करके बैठेंगे तो आपके उल्टे हाथ की तरफ कलश होना चाहिए, इस बात का ध्यान दीजिए। कलश आप कदापि सीधे हाथ की तरफ मत रखिए। कलश जब भी आप स्थापित करेंगे तो अपने नॉर्थ की तरफ कलश रखेंगे, वो जल का स्थान कहा गया है। यह आपकी धन संपत्ति, ऐश्वर्यता, वैभव को बढ़ाएगा, आपकी कीर्ति बढ़ाएगा, आपका यश बढ़ाएगा, आपकी शोहरत बढ़ाएगा और आपके बच्चों की ख्याति भी बढ़ाएगा अगर आप जल के स्थान पर जल देंगे। पंच महाभूतों से आप छेड़खानी बिल्कुल ना करें। दूसरा बात आती है कि आप दीप कहाँ प्रचंड करने हैं, तो जीव दीप प्रचंड जो आपने करना होता है अपने सीधे हाथ की तरफ, यानी कि थोड़ा उत्तर से हट के सामने जो पूरब होता है और पूरब और दक्षिण के मध्य में, ये अग्नि स्थान भी कहा गया है। अग्नि स्थान पे अग्नि जलाइए और उत्तर स्थान पर जल को रखिए। आग और पानी को उल्टा मत कीजिए और आप उत्तर पूरब की तरफ मुंह करके बैठिए, यानी कि आप पूरा पूर्व मुखी होकर बैठेंगे तो वो बेहतर रहेगा आपके लिए। तो इस प्रकार से आप जोत प्रचंड करें, अखंड जोत चलाएं, जो लाल लाल रंग की होनी चाहिए ताकि माँ को प्रसन्नता में आसानी हो। आप माँ को प्रसन्न करना चाहते हैं तो लाल रंग की मौली की वो जोत बटें। और जब भी आप कोई काम कर रहे हो, माँ का सिंहासन बना रहे हो, माँ का मंडप सजा रहे हो, माँ को स्थापित कर रहे हो, तो आपके मन से एड़ा और पिंगला में से माँ के शब्दों का उच्चारण निकलना चाहिए। जो मंत्र आपको सरलता से आते हैं उस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। ये विचार कर कर कि महामाई आज हमारे घर में नौ दिन के लिए वास करेगी और हमने उनकी सेवा इस तरह करनी है जैसे एक अतिथि गण को आप घर में बुलाते हैं उससे पहले तैयारी करते हैं। यहाँ तो तीनों लोकों की महामाई ब्रह्मांड की संरचना की पहली शक्ति हैं जो आपके घर में आज वास कर रही हैं। और अपने घर में पहले दिन ही आप झंडा ला के रखिएगा, झंडा अपने घर के पताका फहरा दीजिए। व्यापारिक प्रतिष्ठान हो, छोटी दुकान हो, बड़ी दुकान हो, कारोबार हो, ये जहाँ पे आप रहते हो, एक घर हो, दो घर हो, उनके घर के सबसे ऊपर उत्तर पूरब में आप झंडा फहरा देंगे, पूरा वर्ष आपका मंगलमय व्यतीत होगा। आपकी कुंडली में किसी भी प्रकार का दोष होगा, चाहे वो आपकी कुंडली में ग्रहण या छठे भाव में कोई दोष हो या अष्टम भाव में कोई दोष हो, अष्टमेश दोष से भी आपकी रक्षा होगी। ये घट स्थापना का पूर्ण एक बहुत लंबा नहीं बताया हमने विधान, हमने बड़ा सरलता से बताने का प्रयास किया और आपको ये समझाने का प्रयास किया है कि घट स्थापना ही आपकी मुख्य है। उसके बाद आपके पास अगर व्यस्तता है तो मन से उच्चारण भी आप कर सकते हैं।
जी।
तो ये माँ की एक घट स्थापना का पूर्ण समय जैसे हमने बता दिया आपको। उसके बाद अभिजीत मुहूर्त भी होते हैं पूरे दिन में भी, ऐसा नहीं है आप संकोचवश ये ना करें कि नहीं कर पाए तो महामाई की, क्योंकि ये नवरात्रि हैं, इसका नाम नवरात्रि है, इसमें रात को भी जप करने से कई गुना ज़्यादा फल मिलता है। और यही एक ऐसा समय है जिससे आप अपनी काया को कल्प कर सकते हैं। कायाकल्प करने के लिए योगियों के लिए, साधकों के लिए सबसे उपयुक्त समय होता है और हर प्रकार के व्यक्तियों के लिए अपनी, जैसे आप मोबाइल की बैटरी चार्ज करते हैं ना, समय होता है, तो ये नवरात्रे हैं, इसमें आप कर लो चार्ज, पूरा छः महीने आपके बहुत अच्छे व्यतीत होंगे। आषाढ़ मास में भी आएंगे एक और नवरात्रि, उसके बाद माघ में भी आते हैं, मगर ये नवरात्रि आपके लिए अति उत्तम है।
कहा जाए स्वयं को चार्ज करने का उत्तम दिन है नवरात्रि।
नवरात्र।
जी, आज हम जिस माँ की आपके साथ डिस्कशन करेंगे, बात करेंगे, वो है माँ शैलपुत्री। उनके स्वरूप के विषय में भी गुरुजी आपसे ज़रूर जानेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। कहीं मत जाइएगा, इस खूबसूरत चर्चा के साथ हम पुनः हाजिर होते हैं।
Mom, noodles?
No junk food.
छी, करेला फिर से?
चश्मा नहीं लगेगा। और जानती हो, हरी सब्जियां खाने से स्किन अच्छी रहेगी और ब्रोकली से इम्यूनिटी। रोज रोज वेजिटेबल्स खाओगी तो हेल्दी रहोगी।
और मेरे बालों के लिए?
हेल्दी बाल बनेंगे हर रोज प्योर रूट्स शैम्पू लगाने से।
रोज?
हम्म।
अपने बालों को रोज दीजिए वीट और सोयाबीन के पोषण से भरा प्योर रूट्स प्रोटीन शैम्पू, जिससे बाल बने मजबूत, सुंदर और घने।
जय माता दी। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में जिसका नाम है नौ दिन नवरात्र के। और हमारे साथ हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु एक्सपर्ट, नाड़ी वैद्य पंडित सुनील भारद्वाज जी, जो लगातार इस कार्यक्रम से जुड़कर हमारे जीवन की समस्त समस्याओं का समाधान कर रहे हैं। आज जिस माँ के स्वरूप के विषय में हम आपको बात कर रहे हैं वो है माँ शैलपुत्री का। गुरुजी एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करना चाहेंगे आपका। जय माता दी।
जय माता दी।
जैसा कि मैंने शुभारंभ में बताया, आज इस माँ की हम पूजा अर्चना के विषय में, विधि विधान के विषय में जानेंगे, वो है माँ शैलपुत्री। माँ शैलपुत्री का स्वरूप किस प्रकार का है ये आप हमें बताएं।
देखिए, जब हम महामाई का सभी स्वरूपों की बात करते हैं तो यहाँ शैलपुत्री, पहले तो हम ये समझते हैं कि इनकी शैलपुत्री का जो स्वरूप है वो बड़ा सरल है।
एक तो ये ऋषभ पर सवार है, बैल पर सवार है। इनके एक हाथ में त्रिशूल है, दाहिने हाथ में त्रिशूल है और दूसरे हाथ में कमंडल। जैसे इस प्रकार से माँ ने उपासना करी है, आराधना करी है चंद्रमौली आशुतोष भगवान शिव को पाने की। इनका जो स्वरूप है मन को भाने वाला है। ये स्वरूप माँ का प्रथम दिन माना जाता है, इनकी पूजा करी जाती है। इस स्वरूप का वर्णन शास्त्रों ने देवी भागवत ने पूरे विस्तार से किया है कि इस स्वरूप को निहारना, इस स्वरूप का वास करना, इस स्वरूप का आजकल तो बड़ी व्यवस्थाएं हैं। हम तो कहते हैं नौ दिन अगर कोई व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता, पूजा पाठ नहीं कर सकता, उसके पास मोबाइल है, अपने मोबाइल में डीपी डाल दे। ये लेटेस्ट बता रहे हैं, आजकल का तरीका है ना ये।
हम्म।
तो माँ का ये स्वरूप आप देखते रहेंगे, निहारते रहेंगे, आपको उससे प्रेरणा मिलती रहेगी और आपकी जिज्ञासा जागृत होती रहेगी और आपका जो ऑरा है, आपका जो दिन है वो बहुत अच्छा व्यतीत होता रहेगा। इनकी पूरी कथा भी है माँ की कि ये नाम इनका शैलपुत्री पड़ा क्यों।
जी।
अब हम यही आपको बताते हैं कि इनका नाम ये शैलपुत्री कैसे आया। सबसे पहले तो ये समझते हैं कि इनकी कथाओं में चंद्रमौली आशुतोष भगवान ही शिव क्यों हैं। देवों के देव आदिदेव महाकाल। भाई नारद जी ने बता दिया कि आपको उपासना करनी है। किसकी उपासना करनी है? चंद्रमौली आशुतोष भगवान शिव की। उनको पाना है पति स्वरूप में। और नवरात्रों के अंतिम दिन आप जब देखेंगे, जब सभी सिद्धियां प्राप्त हो जाएंगी, अहिमा महिमा गरिमा ये सब पाने के बाद अर्धनारीश्वर बन जाएंगे। पहले दिन हमने आपको बताया कि वो क्या लक्ष्य है। दक्ष ने हवन किया, बहुत बड़ा अनुष्ठान किया, यज्ञ किया, अपने दामाद को नहीं बुलाया। वो है चंद्रमौली हमारे। आशुतोष भगवान शिव को नहीं बुलाया, माँ अम्बे गई फिर भी। अब वहाँ देखा कि उनका अनादर हो रहा है, सभी देवता गण आए हैं, सबको बुलाया गया, उनको नहीं बुलाया गया, तो बड़ा क्रोध हुआ, बड़ा अपमान हुआ कि मेरे ही पति को नहीं बुलाया। दक्ष का तात्पर्य है अहंकार। जो अहंकारवश स्वयं प्रभु को, जो सृष्टि के रचयिता हैं, उनको नहीं पहचाना, उनको बुलाया नहीं। ये कहकर कि वह गंबर लगाते हैं, भभूति लगाते हैं, भूत भावन हैं, अघोरी हैं, बहुत सारे उन पे, वो शमशानवासी हैं, उनको बुलाया नहीं। सभी देवताओं को भरी सभा में बुलाया गया। तो सती ने देखा तो बड़ा क्रोध हुआ। उस हवन कुंड अग्नि में जलती हुई में स्वयं को अब प्रवेश कर गई अग्नि में। उनके शरीर को जब गणों ने बताया, शंकर जी को लेकर पूरे ब्रह्मांड में व्याकुल होते रहे।
हालांकि यहाँ पर क्षीर सागर में विष्णु जी को जब ये बात पता चली तो उन्होंने अपने सुदर्शन चक्र से उनके शरीर के इक्यावन जो आज हमारे सिद्धपीठ हैं उन स्थानों पर देवी के अंग गिरे। ये वो स्थान हैं जो आज भी महामाई के सिद्धपीठों में जाने जाते हैं। उनकी व्याकुलता देखकर जब शंकर जी को इतना व्याकुल देखा तब भगवान विष्णु ने सुदर्शन चक्र के माँ के इक्यावन सिद्धपीठ बना दिए। आज हम उन्हीं इक्यावन सिद्धपीठ के दर्शन करते हैं और अपने जीवन को सफल करते हैं। वहीं माँ का ये शरीर तो नष्ट हो गया, मगर उनको सभी देवताओं ने क्षमा मांगकर ये प्रार्थना करी कि आप अगले वर्ष, अगले जन्म में आप हिमालय राज के यहाँ जन्म लेंगी, शैलपुत्र। शैल हिमालय पर्वत के यहाँ जन्म लिया, उसके बाद उनका नाम पड़ा है शैलपुत्री। ये शैलपुत्री नाम इनका हिमालय राज के यहाँ जन्म लेने से पड़ा। उस शैलपुत्री का वर्णन ऋषभ पर सवार, एक हाथ में त्रिशूल, ये संकेत देता है कि अगर आप उपासक हैं, आराधना करते हैं, नमन करते हैं, जप करते हैं, पूजा करते हैं, सबसे पहला इन्होंने सूत्र बताया, साधक को सात्विकता प्रदान अपने अंदर प्रविष्ट करानी चाहिए, मूलाधार से सहस्त्र तक। और पहले दिन ही आपका जो चक्र हमारा जागृत होता है वो होता है मूलाधार। शैलपुत्री के नाम से जानी गई और पूरे ब्रह्मांड में इनकी पूजा की गई और इनका नाम शैलपुत्री पड़ा, जो नवरात्रों के प्रथम दिन पूजा की जाती है।
जी गुरुश्री, एक विशेष बात आपसे जानेंगे, माँ का पसंदीदा रंग कौन सा है और माँ को भोग क्या लगाया जाए, आप हमें बताएं।
देखिए, हमारे यहाँ नवरात्रों में देवी भागवत में पूर्णतः इस बात का जिक्र है कि माँ को किस तिथि पे, किस वार पर और कौन सा रंग प्रिय है। आज हम आपको यही बताने का प्रयास करते हैं कि अगर आप माँ से जुड़ना चाहते हैं, माँ के भक्त बनना चाहते हैं, या माँ की कृपा चाहते हैं, या माँ से अपनी कोई इच्छाओं की पूर्ति करना चाहते हैं जो आपके हित में हो, ये बात कही गई है शास्त्र में कि जो आप, अगर आप चाहते हैं कि मेरे को ऐसा ये मिल जाए, अमुक चीज़ मिल जाए, और वो आपके हित में ना हो तो माँ कभी नहीं देगी। बच्चा तो बहुत चीज़ें चाहता है, बच्चा तो बल्ब भी चाहता है, बच्चा तो रोशनी भी लगाना चाहता है, मगर माँ रोशनी तो, बच्चा तो आग को भी पकड़ना चाहता है तो माँ देती है?
बिल्कुल।
नहीं देती, माँ नहीं देगी, क्योंकि वो उसका हाथ जला देगी।
जला देगा, बिल्कुल।
इसीलिए शास्त्रों ने कहा है कि आपकी इच्छाओं की पूर्ति करती है। प्रथम दिन माँ को भोग प्रिय जो है वो है केला। सुंदर केले की फली लाओ, पकी हुई हो, ये माँ को है प्रिय। अगर आप कन्याओं को केला वितरण करते हैं तो समझ लीजिए माँ की प्रेमा भक्ति आप पा पाते हैं। दूसरा रंग की बात कही गई है तो रंग कहा गया है पहले दिन हरा, हरे रंग का। हरे रंग के वस्त्र पहने, हरे रंग का रुमाल रखें, हरे रंग का कोई रुमाल सिर पे रखें, माँ की उपासना करेंगे तो वो आपको आशीर्वाद अवश्य देगी। आपके जीवन में किसी प्रकार की दुख बाधा है उससे देगी मुक्ति, और आपका संपूर्ण शरीर माँ अपने तेज से भर देगी।
बहुत सुंदर।
ये भोग और आपका रंग, ये दोनों आपको हमने बताए। हम यही प्रयास करेंगे नौ दिन कि हर दिन माँ को किसका भोग लगाया जाए और कौन से रंग का आप इस्तेमाल करें ताकि प्रेमा भक्ति माँ की आपको सरलता से मिल सके।
मिलती, बिल्कुल
और हम यही चाहते हैं, यही हमारा लक्ष्य है।
जी। महा उपाय क्या है ये भी आप हमें बताएं।
प्रथम दिन अगर आप बच्चों के ना मानने से परेशान हैं, बच्चे आपकी सुनते नहीं, आदर नहीं करते, परिवार में एक दूसरे से घनिष्ठता नहीं है, एक दूसरे के प्रति ईर्ष्या है, द्वेष है, अगर परिवार में कलह रहती है, अगर हर समय मिठास नहीं है, मीठापन नहीं है, वो जो बंधन है ना, मुट्ठी है, वो बेक बेक खुल गई है, और जब मुट्ठी खुल जाती है तो जीवन बेकार। हर समय व्यक्ति किसी ना किसी टेंशन में रह रहा है। पहले दिन अपने शरीर के हमारे नौ छिद्रों को, नौ महामाई के रूपों को बताया गया है कि नौ केले ले लो और नौ छोटी कन्या से एक वर्ष से लेकर दस वर्ष तक की कन्या को वितरण करो। साथ में माँ का श्रृंगार का सामान, उसमें हरे रंग का कुछ अवश्य हो। माँ के श्रृंगार का सामान और हरा रंग उसमें अवश्य हो। लाल रंग तो माँ को प्रिय है, उसमें चूड़ी चूनी चूड़ी हो गई, उसमें हरे रंग का भी कुछ हो। ध्यान रखें इस बात का। आप देख के देखेंगे, इस महा उपाय को आप करेंगे तो आपको आने वाले नवरात्रों में मनोकामनाओं की पूर्ति होती दिखाई देगी। और ये बात गुप्त रखें, चमत्कार किसी को ना बताना, सिर्फ महामाई को बताना।
गुरुजी, आज इस कार्यक्रम से जुड़ी तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी।
जय माता दी।
आज के हमारे इस विशेष कार्यक्रम में आप हमें दें इजाज़त। कल हम फिर हाजिर होंगे माँ के दूसरे स्वरूप के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।